राधे राधे। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूँ कि भाद्रपद अमावस कब है, भाद्रपद अमावस का महत्व क्या है। बंधुओं, वैसे तो साल में आने वाली सभी अमावस बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं और हर अमावस्या पे दान पुण्य स्नान का बहुत अधिक महत्व होता है, परंतु बंधुओं, भाद्रपद मास में आने वाली अमावस का बहुत अधिक महत्व होता है, क्योंकि इस दिन पितरों का तर्पण किया जाता है। कहा जाता है जो भाद्रपद मास की अमावस्या को पितृ तर्पण करता है, पितरों के निमित्त दान आदि करता है, तो उनके पितृ हमेशा के लिए प्रसन्न हो जाते हैं और अपने कुल की सदा ही रक्षा करते हैं और उन्हें सदा ही सुख समृद्धि प्रदान करते हैं। बंधुओं, यदि आपने YouTube channel Sanskar Ki Baatein अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना ना भूलना। बंधुओं, भाद्रपद अमावस्या के दिन नदियों में स्नान और उसके बाद दान दक्षिणा देने का बहुत अधिक महत्व है। बंधुओं, मैं आपको अपनी वीडियो में भाद्रपद अमावस्या की तिथि, मुहूर्त, योग आदि के बारे में बताने जा रही हूँ। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की पंद्रहवीं तिथि को भाद्रपद अमावस्या होती है। इस दिन नदियों में स्नान और उसके बाद दान दक्षिणा देने का बहुत अधिक महत्व है। बंधुओं, इस माह की अमावस शनिवार को पड़ रही है, इसलिए यह शनि अमावस्या भी हुई। इस दिन शनिदेव और पितरों की पूजा करने से पितर प्रसन्न होते हैं और शनि दोष से मुक्ति मिलती है। बंधुओं, पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि का प्रारंभ 26 अगस्त दिन शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट पर हो रहा है और इस तिथि का समापन 27 अगस्त दिन शनिवार को दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट पर होगा। सूर्य उदय, इसलिए 27 अगस्त को सूर्य उदय के समय अमावस्या है, इसलिए शनिवार की ही अमावस समझी जाएगी। बंधुओं, उदय तिथि के आधार पर भाद्रपद अमावस 27 अगस्त शनिवार को है। इस दिन पीपल के पेड़ की पूजा करने से पितरदेव और शनिदेव दोनों ही प्रसन्न होते हैं। बंधुओं, इस बार भाद्रपद अमावस शिव योग में बन रही है। इस दिन प्रातः काल से लेकर अगले दिन 28 अगस्त को दो बजकर सात ए एम तक शिव योग रहेगा। इस योग में किए गए कार्य शुभ फल देने वाले होते हैं। यह एक बहुत ही शुभ योग है। इस दिन शुभ समय ग्यारह बजकर सैतालीस मिनट दोपहर से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। यह दिन का अभिजीत मुहूर्त है। बंधुओं, भाद्रपद अमावस्या का महत्व क्या है? भाद्रपद अमावस्या के दिन स्नान और दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। भाद्रपद अमावस्या को पितरों की पूजा करने से पितर प्रसन्न होते हैं। इस दिन आपको सुबह साढ़े ग्यारह बजे से श्राद्ध कर्म, पिंडदान आदि करना चाहिए। भाद्रपद अमावस्या को स्नान के बाद पितरों को काले तिल, अक्षत और फूल से तर्पण देना चाहिए, जिससे वे तृप्त हो जाएं। भाद्रपद अमावस्या के दिन शनि अमावस्या भी है। इस दिन काले उड़द, काला तिल, सरसों के तेल का दान करने से शनि दोष दूर हो जाता है। काल सर्प दोष और पितृ दोष से मुक्ति के लिए आप भाद्रपद अमावस्या को कुछ उपाय भी कर सकते हैं। बंधुओं, भादो महीने में अमावस्या का व्रत रखने का भी बहुत अधिक महत्व है। इस दिन महिलाएं और माताएं व्रत रख सकती हैं। ये व्रत कुंवारी महिलाओं को नहीं करना चाहिए। इस दिन सुबह उठकर स्नान करें। संभव हो तो पानी में गंगा जल डालकर स्नान करें। स्नान के बाद साफ सुथरे कपड़े पहनकर व्रत का संकल्प लें। इस दिन चौसठ देवियों की आटे से प्रतिमा बनाने का विधान है। उनकी वस्त्र पहनाकर उनकी पूजा की जाती है। मूर्तियों के गहने बनाने के लिए बेसन का आटा गूंदकर उससे हार, मांग टीका, चूड़ी, कान और गले के बनाकर देवी को चढ़ाएं। सभी देवताओं को एक प्लेट में रखकर उन पर पुष्प अर्पित करें। इतना ही नहीं, पूजा के लिए गुजिया, शक्कर पारे, गुज के पारे और मठरी बनाएं और देवी देवताओं को भोग लगाएं। पूजा के बाद आटे से बनाए देवी देवताओं की आरती करें। पूजा अर्चना करने के बाद पंडित जी या घर के किसी बड़े को पकवान देकर उनके पैर छुएं। पंडित जी को खाना खिलाएं और दान दक्षिणा देकर विदा करें। इस तरह से किए गए व्रत को ही पूर्ण माना जाएगा और व्रत लाभ मिलेगा।
बंधुओं, भाद्रपद अमावस्या व्रत और धार्मिक कर्म, स्नान, दान, तर्पण के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यदि अमावस्या सोमवार की पड़े तो इस दिन सूर्य ग्रहण भी हो सकता है। ऐसा होने से इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। बंधुओं, अमावस्या के दिन किसी नदी तालाब में स्नान करें। सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद बहते जल में तिल अर्पित करें। नदी के तट पर पितरों की आत्म शांति के लिए पिंड दान करें और किसी गरीब व्यक्ति या ब्राह्मण को दान दक्षिणा दें। इस दिन काल सर्प दोष निवारण के लिए पूजा अर्चना भी की जाती है। बंधुओं, अमावस्या के दिन शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक लगाएं और अपने पितरों को स्मरण करें। पीपल की सात परिक्रमा लगाएं। बंधुओं, भाद्रपद अमावस को पिथौरा अमावस्या भी कहते हैं, इसलिए इस दिन देवी दुर्गा की पूजा भी की जाती है। इस संदर्भ में पौराणिक मान्यता है, इस दिन माता पार्वती ने इंद्राणी को इस व्रत का महत्व बताया था। विवाहित स्त्रियों द्वारा संतान प्राप्ति और अपनी संतान के कुशल मंगल के लिए उपवास किया जाता है और देवी दुर्गा की पूजा की जाती है। बंधुओं, अमावस्या के दिन गौओं को हरा चारा खिलाएं, पक्षियों को दाना डालें और ब्राह्मण को भोजन कराने से अत्यंत लाभ की प्राप्ति होती है। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।